Siemen commission का गठन 8 नवंबर 1927 को जॉन साइमन की अध्यक्षता में किया गया। जॉन साइमन उदारवादी दल का सदस्य था। जिस समय Siemen commission का गठन हुआ, उस समय ब्रिटिश के प्रधानमंत्री स्टेनली बाल्डविन थे, जो कंजर्वेटिव पार्टी से ताल्लुक़ रखते थे। जॉन साइमन आयोग में कुल सात सदस्य थे, जिसमें से कोई भारतीय सदस्य शामिल नहीं था, इसलिए इसे श्वेत कमीशन भी कहा गया। तीन फरवरी 1928 को Siemen commission बम्बई पहुँचा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस में मद्रास में हुए कांग्रेस अधिवेशन में Siemen commission का विरोध करने का निर्णय लिया। लाहौर में Siemen commission विरोधी जुलूस का नेतृत्व करते समय पुलिस के लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय गंभीर रूप से घायल हो गए थे। Siemen commission ने अपनी रिपोर्ट 27 मई 1930 को प्रकाशित किया। साइमन आयोग को नियुक्त करने वाले राज सचिव लॉर्ड बिरकेनहेड ने भारतीयों को यह चुनौती दी कि वे एक ऐसा संविधान बनाएँ जो सभी दल को मंजूर हो। इसी के परिप्रेक्ष्य में तथा Siemen commission के प्रत्युत्तर में नेहरू रिपोर्ट 1928 में तैयार की गई। नेहरू रिपोर्ट मोतीलाल नेहरू द्वारा तैयार की गई थी। इसमें नौ सदस्य सदस्यीय समिति थी, जिसमें दो मुस्लिम था। नेहरू रिपोर्ट ने 10 अगस्त 1928 को अपना प्रस्तुति प्रस्तुत किया। नेहरू रिपोर्ट में 19 मूल अधिकारों को प्रतिपादित किया गया था। नेहरू रिपोर्ट भारत के लिए डोमिनियन स्टेट स्टेट्स की बात की। नेहरू रिपोर्ट के द्वारा पूर्ण स्वतंत्रता के स्थान पर डोमिनियन स्टेट्स की बात की गई। इसमें सांप्रदायिक आधार पर पृथक निर्वाचन मंडल तथा अल्पसंख्यकों हेतु आरक्षित स्थानों की मांग का प्रस्ताव रखा गया।
कांग्रेस के नेता जवाहरलाल नेहरू द्वारा तथा सुभाष चंद्र बोस द्वारा इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना की गई, जो नेहरू रिपोर्ट के विरोध में था, क्योंकि नेहरू रिपोर्ट डोमिनियन स्टेट्स की बात करता था और India independence for India League पूर्ण स्वराज का बात करता था। इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग का गठन जवाहरलाल नेहरू तथा सुभाष चंद्र बोस ने मिलकर उन्नीस सौ अट्ठाईस में किया। नोट में देखेंगे, क्लीमेंट एटली Siemen commission में लेबर पार्टी का सदस्य के रूप में शामिल हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में। क्वेश्चन को देखते हैं, नेहरू रिपोर्ट तैयार की गई उन्नीस सौ सत्ताईस में और India independence for India League उन्नीस सौ अट्ठाईस में तैयार किया गया। निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज की मांग की? तो यह मोतीलाल नेहरू ने मांग की थी। तेज बहादुर सप्रू और जयकर ने नेहरू रिपोर्ट तैयार करने वाली समिति, जिसके अध्यक्ष नेहरू थे, इसमें शामिल थे। इसमें भारत के औपनिवेशिक स्वराज की मांग की गई थी। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के काल में नेहरू रिपोर्ट संबंधित था। पहला, भारत के लिए अल्पसंख्यकों हेतु आरक्षित स्थानों के लिए संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र, भारतीयों संविधान में भारतीयों के लिए मौलिक अधिकारों का प्रावधान। नेहरू रिपोर्ट का विषय था भारत में संवैधानिक व्यवस्थाएं। मुस्लिम लीग के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में एम जिन्ना ने अपना चौदह सूत्रीय प्रस्ताव रखा? अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ उनतीस को दिल्ली में मुस्लिम लीग का अधिवेशन हुआ, जिसमें जिन्ना ने रिपोर्ट उन्नीस सौ अट्ठाईस के विरोध स्वरूप चौदह सूत्रीय प्रस्ताव रखा। नेहरू रिपोर्ट संयुक्त रूप से चुनाव लड़ने की बात करता था, लेकिन जिन्ना का चौदह सूत्रीय चुनाव क्षेत्र की मांग करता था।